तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है create Asana task using Formstack form submissions. क्या कर रहे हैं हम इसमें, हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम हमारे asana के एप्लीकेशंस में टास्क क्रिएट कर सकते हैं ऑटोमेटिकली जब भी कोई भी आके हमारे फॉर्मस्टैक के फॉर्म को फिल करे। पहले तो आपको समझाने के लिए इसका यूज केस दे देता हूं, एक एग्जांपल दे देता हूं। मान लीजिए कि आपकी कोई कंपनी है, आपके कई सारे प्रोडक्ट्स हैं सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, और आपने एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है फॉर्मस्टैक का। किस लिए? इसलिए कि जब भी आपके किसी कस्टमर को किसी भी प्रोडक्ट में प्रॉब्लम आती है तो वो उस फॉर्म को फिल करे और सेंड कर दे आपको, जिससे कि आप वो प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओ। अब क्या होता है कि जब भी कस्टमर को कोई प्रॉब्लम आती है प्रोडक्ट में, आप फॉर्म, वो फॉर्म फिल करता है और आपको सेंड कर देता है, उसमें डिटेल्स फिल करके कि कहाँ उसको प्रॉब्लम आ रही है। देन आप जाते हो फॉर्मस्टैक से कलेक्ट करते हो आपकी डिटेल्स। देन उसके बाद आप जाते हो asana के अंदर। asana हमारा एक टास्क मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है जहां पे आपकी टीम बैठी हुई है, वहां पे आप उनको टास्क असाइन करते हो किसी भी एक को जो भी प्रॉब्लम सॉल्व करता है आपके प्रोडक्ट्स की, किसी एक इंसान को। ओके, सो वहां पे आप जाके टास्क असाइन करते हो उसको। तो यहाँ पे जो आपका ये टाइम जा रहा है, यहाँ से आपने कलेक्ट करा डेटा और वहां जाके आपने टास्क असाइन किया, तो ये जो टाइम है ये खत्म करने के लिए ये automation लेके आया हूं। क्या होगा कि जैसे ही फॉर्मस्टैक में जाके कोई फॉर्म सबमिट करेगा आपका कस्टमर, तो ऑटोमेटिकली एक टास्क जो है क्रिएट हो जाएगा आपके asana के अंदर। यहां पे मैंने फॉर्म सबमिशन के लिए फॉर्मस्टैक का यूज किया है। आप free application Google forms, Jot form वगैरह का भी यूज कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने हमारा टास्क मैनेजमेंट एप्लीकेशन asana का यूज किया है, आप क्लिकअप वगैरह का भी यूज कर सकते हो। और बेस्ट पार्ट तो ये है इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। बस एक हेल्प लगेगी किसकी, इस सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect, क्योंकि इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन ही नहीं था और इस सॉफ्टवेयर का काम ही कनेक्शन बनाना है, जोड़ देता है मल्टीपल एप्लीकेशंस को। 800 प्लस ऐसे एप्लीकेशंस है जिसको इंटीग्रेट कर सकता है Pabbly Connect. ओके, सो इसने हेल्प की हमारी इन दोनों एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट करने में। ओके, और उससे भी बेस्ट पार्ट ये है कि 100 टास्क मंथली के फ्री देता है और आप फ्री में भी अकाउंट बना सकते हो। तो फिर देर किस बात की है, नहीं आता है अगर automation सेट करना तो पूरी प्रोसेस बताऊंगा इसी वीडियो में अभी स्टेप बाय स्टेप की कैसे आप अपना automation सेट कर सकते हो अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. तो ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा हमारा Pabbly Connect का, क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का dashboard. Okay, right hand side पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ फॉर्मस्टैक Formstack to asana. Okay, मैंने नाम दिया है फॉर्म स्टैक टू asana. आप जो नाम देना चाहें आप वो नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम देने के बाद मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे फॉर्म स्टैक के फॉर्म को जब भी कोई फिल करे तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाए हमारे asana में। ऐसा करने के लिए क्या करूँगा, फर्स्ट एप्लीकेशन में जो है सबसे पहले तो चूज़ कर लूँगा फॉर्म स्टैक को, ठीक है। फॉर्म स्टैक को सर्च करके मैंने चूज़ कर लिया है। देन ट्रिगर इवेंट में चूज़ करूँगा न्यू फॉर्म सबमिशन को। देन कनेक्शन के लिए क्लिक करूँगा कनेक्ट पे, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with form stack पे। देन ये मुझसे एक्सेस मांगेगा तो ऑथराइज पे क्लिक करके मैं एक्सेस दे दूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. मेरा फॉर्म स्टैक का अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन था, दैट्स वाई मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई। आप भी मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका अकाउंट लॉगिन है या नहीं कनेक्शन से पहले। देन यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आया फॉर्म का, ये मुझसे बोल रहा है कि सर कौन सा फॉर्म सेलेक्ट करना चाहेंगे। ओके, सो यहाँ पे मैं ये वाला फॉर्म सेलेक्ट करूँगा जिसका नाम है फॉर्म स्टैक टू क्लिकअप। इसका मैं नाम चेंज कर देता हूँ, पहले मैं इसको कर देता हूँ form stack to asana. Okay, जिससे कि कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है। मैंने नाम दे दिया फॉर्म स्टैक टू asana, है ना। सो ये वाला फॉर्म है जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ। तो अभी यहाँ पे नाम चेंज नहीं हुआ होगा क्योंकि अभी अभी हमने चेंज किया। रिफ्रेश करेंगे तो उसके बाद नाम चेंज हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फॉर्म स्टैक टू asana वाला फॉर्म ने मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। देन सेलेक्ट क्लिक करूँगा सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। देन यहाँ शो हो रहा है वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स का। तो मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ फॉर्म स्टैक टू asana वाला। तो ये फॉर्म मैं इंटीग्रेट कर चुका हूँ Pabbly Connect से। अब इस फॉर्म को जब भी कोई यूज़र आके फिल करेगा, कोई भी कस्टमर आके फिल करेगा और वो अपना इशू बताएगा इसमें, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स यहाँ पे कैप्चर हो जाएंगी। तो चलिए करते हैं, फिल करके देखते हैं। मान लीजिए गैरी मॉनरो नामक मैं कोई इंसान हूँ और मुझे इशू आ रहा है जावा में, जावा इशू, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिखूंगा Java is not is not working properly. Okay, मैंने ना Java is not working properly, just इतना सा मेरा ये डिस्क्रिप्शन रहेगा। आ, कस्टमर को जो भी प्रॉब्लम आ रही होगी ऑब्वियसली सी बात है वो डिस्क्रिप्शन भी लिखेगा, इशू भी लिखेगा। यहाँ मैंने एक एग्जांपल के लिए यहाँ पे ही ले लिया है। ओके, सबमिट पे क्लिक करूंगा, फॉर्म को सबमिट कर दूंगा। Thank you, the form was submitted successfully. चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास इस फॉर्म की डिटेल्स पहुंची कि नहीं। सो जस्ट जैसा कि आपने देखा अब भी हमारे पास रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है। जैसा कि मैंने नाम फिल किया था, first name, last name, email address, issue और डिस्क्रिप्शन, सारी डिटेल्स मेरे सामने। मीन्स अभी सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर चुका हूँ फॉर्म स्टैक को Pabbly Connect से। अब जब भी फॉर्म स्टैक को कोई फिल करेगा तो Pabbly Connect उसका डेटा तुरंत कैप्चर कर लेगा, जैसे कि गैरी मॉनरो का किया है। अब मैं चाहता हूँ कि एक जावा इशू के नाम से एक टास्क क्रिएट हो जाए मेरे asana में। उसके लिए मैं क्या करूँगा, सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करूँगा asana को, सर्च किया, चूज़ कर लिया asana को। ओके, देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा क्रिएट आ टास्क को, देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, देन कनेक्ट विथ asana पे। ओके, देन यहाँ पे कनेक्शन मेरा जो है वो सक्सेसफुली हो जाएगा क्योंकि मेरा asana का अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है, है ना। आप भी मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका अकाउंट लॉगिन है या नहीं। ओके, वर्क स्पेस एक ही है, आईटी, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे आईटी वर्क स्पेस है मेरा एक ही।
ओके, प्रोजेक्ट एक ही है, आईटी रिक्वेस्ट, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं आईटी रिक्वेस्ट का एक प्रोजेक्ट है मेरे पास, ओके, है ना। सो यहाँ पे मैं चाहता हूँ इस आईटी प्रोजेक्ट के वर्क स्पेस के अंदर ही जो है हमारा टास्क क्रिएट हो, ठीक है, प्रोजेक्ट के अंदर, है ना। तो क्या करूँगा, सबसे पहले मेरे सामने फील्ड्स आई हैं, task name, notes, due at, assignee, followers वगैरह वगैरह। ओके, सो यहाँ पे मुझे क्या करना है, मुझे डिटेल्स ऐड करनी है। ओके, कौन सी वाली ये डिटेल्स जो मुझे मिली है फॉर्म स्टैक से, जैसा कि ये टाइटल है उसका हमारा और ये डिस्क्रिप्शन। ओके, सो ये मुझे डेटा ऐड करना है, यहाँ पे टास्क नेम में ऐड करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैपिंग का इस्तेमाल करूँगा। मैपिंग एक टेक्निक है जिससे आप ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा नीचे कहीं भी अपनी एक्शन एप्लीकेशन में या कहीं और सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हो। तो कैसे करेंगे, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक कीजिए, नीचे ऑप्शन आएगा ड्रॉप डाउन में फॉर्म स्टैक का, क्लिक करेंगे फॉर्म स्टैक पे तो सारा डेटा ओपन हो जाएगा। अब हमें टास्क का नाम क्या रखना है, जो इशू है कस्टमर का, क्या है issue, Java issue. Okay, Java issue के नाम से मैंने टास्क का नाम रखा है। नोट्स में डिस्क्रिप्शन जो है ऐड कर देंगे, ये रहा description, Java is not working properly. Due at due on नहीं है हमारे पास तो इसको स्किप करेंगे। असाइन ही, असाइन आप यहाँ पे कर सकते हैं, मेरे पास अभी एक ही असाइन ही है, आशी राय। मैं चाहता हूँ सारे कस्टमर्स की प्रॉब्लम ये सॉल्व करें तो मैंने इनको चूज़ कर लिया है। देन यहाँ पे फॉलोअर्स आप जो है ऐड कर सकते हैं, है ना। आशी राय को सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं। और टैग्स, टैग्स रिक्वायर्ड हैं तो एक ही टैग्स मैं बाय डिफॉल्ट डाल रहा हूँ, आप मैप करके या फिर मैनुअली भी डाल सकते हैं, जो भी आपको डालना हो। क्लिक करूँगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, जैसे ही वैसे ही यहाँ पे एक टास्क क्रिएट हो जाएगा हमारी आईटी रिक्वेस्ट वाली प्रोजेक्ट के अंदर, जिसका नाम होगा Java issue. Okay, so Java issue के नाम से एक टास्क जो है क्रिएट हो जाएगा। इसको मैं पहले डिलीट कर देता हूँ, है ना। अ, अभी मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ save and send test request पे, तो save and send test request पे जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पे जावा इशू के नाम से एक टास्क क्रिएट हो जाएगा। तो क्लिक किया मैंने save and send test request पर। Okay, so save and send test request पर क्लिक करने के बाद जैसे कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया, एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। चल के चेक करते हैं हमारे आईटी रिक्वेस्ट वाले प्रोजेक्ट में कोई टास्क क्रिएट हुआ है कि नहीं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे ऊपर जावा इशू के नाम से एक टास्क क्रिएट हो गया है, जो कि असाइन है किसको, हमारे आ, आ, किसको असाइन है, आशी राय को। ओके, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। ओके, Pabbly Connect का इसमें टैग लगा हुआ है और जो है डिस्क्रिप्शन है हमारा Java is not working properly. Okay, तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमने सक्सेसफुली हमारा automation सेट कर दिया। सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद ये आपने automate कर चुके हो फॉर्म स्टैक और asana को। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम कीजिए, काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर के, जैसे ही कोई भी कस्टमर आके आपके फॉर्म को सबमिट करेगा, जैसे कि यहाँ पे इसने किया था, किसने, हमारे गैरी मॉनरो ने फॉर्म को फिल किया था ये वाले। अब कोई भी आके इस फॉर्म को फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाएगा, जो भी वो इशू अपना डालेगा फॉर्म के अंदर उससे रिलेटेड एक टास्क क्रिएट हो जाएगा आपके asana में, जैसे कि ये जावा इशू के नाम से एक टास्क क्रिएट हुआ है। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, automate कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पर क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.